दोस्तों वाल्ड वार 2 के बाद ऐसे हतियार सामने आ रहे थे जैसे के हिटलर का सौन गॉन या सोबियत फ्लाइंग एरक्राप्ट कैडियर लेकिन वहीं अमरिका एक ऐसा हतियार बनाने में लगा हुआ था जो ना ही नुक्लियर बॉम था ना ही कॉन्वेशनल TNT बॉम फिर भ दिया था इन रोड्स में प्रोपल्सन सिस्टम भी लगा होता था जिससे यह अपना डिरेक्शन कॉन्ट्रोल कर सके लेकिन एक बार यह रोड्स धरती के आठ्मोस्पेर में एंटर करते ही माक 15 तक का रपतार पकड़ लेते थे और जबरदस्त काइनेटिक एनरजी के साथ यह रोड्स जहां गिरते उस जगा को पूरी तरह से बरबाद कर देते थे चाहे वो कोई बंकर या सेल्टर हो सभी को यह रोड्स अपने काइनेटिक एनरजी से चीरता हुआ बरबाद कर देता लेकिन दोस्तों 1967 आते आते अमरिका ब्रीटेन और सोबियत यूनियन मिलकर आ प्राइच करना इसके बिरूत था